आज यहां धरती पुना धन्य हो चुकी है और यहां कारेक्रम आलोकिक रूप से स्पंदित होकर दिव्य और भव्य हो चुला है आगे की कारवाई के लिए मैं आमंत्रिक करना चाहूंगा मानिय मुख्या सचिव उत्राखन साशन मानिय मुख्या सचिव जी जदि मानिय राजपल महोद्या की अगय हो तो इस समारों की कारवाई प्रारम की जाए मानिय राजपल महोद्या की अगय से अब इस समारों की कारवाई प्रारम की जाती है मानिय राजपल महोद्या ने शिरी पुश्कर सिंग दामी को उत्राखन राज़े का मुख्य मंत्री निजुक्त गया है और मानिय राजपल महोद्या शिरी पुश्कर सिंग दामी को शबत दलाएंगे मैं मैं पुश्कर सिंग दामी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं बीदी द्वारा इस्तापिव भारत के समिधान के परती सच्ची सरदा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की परभुता और अखंता अक्षुन रखूंगा मैं उत्राखंड राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सरदा पूरुवत और सुद्धा अंतकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुर्वाग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और बिदी के अनुसार नियाए करूंगा मैं मैं पुसकर सिंगामी इस्वर की सपथ लेता हूँ कि जो विशय उत्राखन राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मुख्यमंत्री के रूप में अपने करतबनों के सम्यात निर्वान के लिए ऐसा करना पेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूतित या परकाट नहीं करूँगा मानिय रजवाल मोद्या ने मानिय मुक्मنتری जी की सलाव पर जिन महानुम भावों को उत्राखंट राजे का मंत्री निजुक्त किया है उनके नाग इस परकार हैं शिरी सत्पल महराज सदसे अवधान सबा शिरी प्रेम चंद अगरवाल सदसे अवधान सबा श्री गनेश योशी सदस्य वद्हान सबा डॉक्टर दानसिंग रावत सदस्य वद्हान सबा श्री स्बोध उन्याल सदस्य वद्हान सबा श्री मती रेखा अरिया सदस्य वद्हान सबा श्री चंदन राम दास सदस्य वद्हान सबा शिरी सौरो बहुगुणा सदिसे अवदान सबा अब शिरी सत्यपाल महराज किर्पया शवद ग्रैंड करने है तू पुधारने का कश्ट करें मैं सत्पाल महराज इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विधिद्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सच्ची शर्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अक्षुन रखूंगा मैं उत्राखंड राज्य के मंद्री के रूप में अपने कर्तव्यों का शर्धा पूर्वक और शुद्ध अंताकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं सप्पाल महराज इश्वर के शपत लेता हूँ कि जो विशय उत्राखन राज्ज के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्याथ होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने करदव्यों के स्यम्मिक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रतक्ष अत्वा अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा शिरी प्रेम चंद अगरवाल किर्प्याश्वत ग्रेंड है तू पदारने का कश्ट करें अहम अहम प्रेम चंद अगरवाल हा इस वर्से नामन शपय यद अहम विधिना इस्तापश्य भारतास्य समिधानम परती सत्यां सर्धां निष्ठांच धारेसी से तथा भारतास्य प्रवतां अखंतां च अक्षूरूनां रक्षी से आमी तथा अहम उत्राखन राजस्य, मंत्री द्वेन, स्वक्र्त व्यानी, सर्धा पुरुवकं, सुद्ध अंत्र करनेन, च निर्वक्षयामी, तथा सर्वविधी लोकान प्रती वितीम, पक्ष पातम वा, रागं, द्वेशं, व विहाय, यथा सम्विधानं, यथा विधीम, च अगरवाल, इस्वरस नामना, शपे यत कमपी विशयं, यह उत्राखन राजस्य, मंत्री द्वेन, मम विचारार्थ, आनियेत, मयाम परिज्यातह, वा भवेत, कमपी जनं, कान, आपी जनान, वा प्रती एता द्रुष मंत्र द्वेन, मम करत ब्यानां, निर्महानार्थ, तद विहाय प्रत्यक्स रुपेन, अप्रत्यक्स रुपेन, वा नहीं संसुची यस्यामी, नवा प्रगट करिश्यामी धन्यवाद शिरी गणेश योशी किरपया शवद ग्रेंड है तो पधारने का कश्ट करें मैं गणेश योशी इस वर्ग की सबत लेता हूं कि मैं विजी द्वारा स्थापिद भारत के समिधान के प्रती सच्ची सद्धार निस्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और हिंडता शुन रखूंगा मैं उत्ताखन राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तिव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुद्ध अंतकरण से निर्वन करूंगा तथा मैं भाई या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सही प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विजी के अनुसार नयक करूंगा मैं गणेज जोशी इसवर की सबत लेता हूँ कि जो भी सहे उत्राखन राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाए जाएगा अत्वा मुझे ज्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्भन के लिए ऐसा करना भिश्शिक्त हो मैं पत्यक्स तदाप्तक्स रूप से संसुचित जापरकट नहीं करूंगा डॉक्टर दम सिंग रावत किरपया शबत ग्रेंड है तो पदारने का कश्ट करें मैं मैं डॉक्टर धन सिंग रावत इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्तापित भारत के समिधान के परती सच्ची सर्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की परभुता और अखंडता अक्षों रखूंगा मैं उत्राखन राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सर्दा पूर्वक और सुद्ध अन्ता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी परकार के लोगों के परती समिधान और विदी के अन्सार न्याय करूंगा मैं डॉक्टर धन सिंग रावत इस्वर की सपद लेता हूँ कि जो भी से उत्राखन राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के समय निर्वेन करने के लिए ऐसा करना अफेक्षी तो मैं अथवा परत्यक्ष रूप से संसूचित या परकट नहीं करूंगा श्री स्बोद नियाल किर्पया श्रफद ग्रेंड है तू पदहारने का कश्ट करें मैं मैं सुबोद नियाल इस वर की सबत लेता हूं कि मैं विदिद्वारा इस्तापित भारत के सभिदान के प्रति सची सर्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अक्षुन रखूंगा मैं उत्राखन राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सद्धा पूर्वक और सुद्ध अंता करन से निवहन करूंगा तता मैं भैय या पक्षपाद अनुराग या दूएस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति समीदान और बिदी के अनुशार नियाए करूंगा मैं सुबोद निया इसर की सबत लेता हूं कि जो मिसाह उत्रक्षण राज के मंत्री के रूप में मेरे बिचार के रिलाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विद्या विद्यों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्मेक निर्वहन के लिए ऐसा करना उपक्चित हो मैं पर्चक्ष रूप से संसुचित या परकट नहीं करूंगा मैं रेखा आरिया इश्वर की शपत लेती हूं कि मैं विधी द्वरस्थापित भारत के सम्मेधान के प्रती सच्ची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगी मैं उत्रखंड राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का श्रधा पूर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्मेधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगी मैं रेखा आरिया इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे उत्राखनी राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किजी भी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रतेक्ष अथ्वा अप्रतेक्ष रुप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी श्री चंदन रामदास किरपया शप्त ग्रेंड हेतू अधारने का कश्ट करें मैं चंदन रामदास इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्तापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरधावनिस्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटता अक्षोन रखूंगा मैं उत्राखंड राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रधापुरुवक और सुद्ध अंतवा करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाई या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्लती संविधान और बीदी के अनुसार नियाई करूंगा मैं चंदनरामदास इस्वर की सपत लेता हूं कि जो विशाई उत्राखंड राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाई जबके ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्चप्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्सित हो मैं पर्चक्ष आपर्चक्ष रूप से संचुचित या प्रकट नहीं करूँगा श्री सौरव बहुगणा किरपया शक्त ग्रैंड हेतू पदारने का कश करें मैं सौरव बहुगना इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदीद वारा स्तापित भारत के सम्यदान के प्रती सक्ची श्रद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखर्निता अक्षुन रखूँगा मैं भारत राजी के मंत्री के रूप में उत्राखन राज के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का अशद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतकरण से निर्वान करूँगा तथा मैं भाई या पक्षपात, अनुराग या दुवेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नयाय करूँगा मैं सौरब अउगना इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय उत्राखन राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा आप प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा प्रकी हुष्वा आप अच्रस अखाय करदooth किसम करने थी नहां है जदी मानिय राजबाल महोदया की आगया हो तो इस समारोगी कारवाई समाप की जाए मानिय राजबाल महोदया की आगया से इस समारोगी कारवाई समाप किया जाता है कर दो कर दो कर दो हुआ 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 पुशकर सिंग धामी एक बार फिर उत्राखंड के मुख्य मंत्री बन गए हैं पज और गोपनिय ताकि शपत उन्हों न लिये हैं और पुशकर सिंग धामी के साथ में आठ और मंत्रियों ने शपत लिये हैं और इसमें दो एहम चेहरे जो नए दिखाई दी हैं वो है चंदन नामदास और सौरब वहुगुणा के अगर हम इन दोनों चेहरों की बात करें तो बागेश्वर से चंदन नामदास आते हैं तीन बार के आमेले लेकिन पहली बार मंत्री बन रहे हैं और दूसरी तरफ सौरब वहुगुणा जो की पूर मुख्य मंत्री विजय के बेटे हैं सितार गन से विधायत चुने गए हैं और पहली बार युवा चेहरों को अपने काबिनेट में जगा दी गई है और ये सीधी तस्वीरे आप देख रहे हैं मन्च से देरादून के परेट ग्राउंड से जहांकी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद है हुआ है झाल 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 झाल